नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल RK News Update पर आपका स्वागत है। दोस्तों, पेश आपके सामने group D waitinglist से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के साथ। Group D के लिए जिले के बयासी खिलाड़ियों को नौकरी का मिला मौका। तो ये जो अपडेट है दोस्तों, करनाल डिस्ट्रिक्ट से रहेगी। Group D भर्ती के लिए वेटिंग में नौकरी का इंतजार कर रहे खिलाड़ियों को प्रदेश सरकार की ओर से मौका दिया गया है। खेल एवं युवा कार्यक्रम की ओर से जिला बयासी खिलाड़ियों की नौकरी की नियुक्ति के लिए संदेश दे दिया है। डीएसओ ऑफिस की तरफ से संदेश भेज दिया गया है। जानकारी मिलने पर करण स्टेडियम में अपने खेल सर्टिफिकेट की ग्रेडेशन बनवाने के लिए खिलाड़ी आवेदन करने पहुंचे हैं। तो जो इकतीस मार्च तक जो टाइम दिया गया है ग्रेडेशन बनवाने के लिए, उसके लिए जो candidate पहुंचने शुरू हो गए हैं। बता दें कि चार साल पहले प्रदेश सरकार की ओर से अलग अलग विभागों में Group D की भर्ती निकाली गई थी। वह खेल कोटे से करीब पंद्रह सौ अठारह युवाओं की भर्ती किया गया था। तो उचित दस्तावेजों की खामियों के चलते सीटों को अभी तक भरा नहीं जा सका है। अब वेटिंग में खिलाड़ियों को स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हरियाणा की ओर से आवेदन के लिए सूचित किया जा रहा है। तो इसी कड़ी में जिले के बयासी खिलाड़ी जो करनाल के अंदर है, बयासी खिलाड़ियों को जो है लेटर भेजे गए हैं कि अपने ग्रेडेशन बढ़वा ले। Group D के अठारह हज़ार दो सौ अठारह युवाओं का चयन हुआ था, जिसमें पंद्रह सौ अठारह पद खिलाड़ियों के लिए मान्य थे। जिला खेल अधिकारी अशोक दुआ ने बताया कि Group D में भर्ती के लिए जिला बयासी खिलाड़ियों को नौकरी के लिए नाम आया है। इस जिनके पास खेल ग्रेडेशन नहीं है वो आवेदन कर रहे हैं। इसके बाद खिलाड़ियों को नौकरी करने का मौका मिलेगा। तो ग्रेडेशन बनवाने का टाइम दे दिया गया है और जो है फाइनल जो रिजल्ट होगा, डिपार्टमेंट जो अलॉट होंगे वो जाके मई के अंदर होंगे। दो मई से पंद्रह मई के बीच में डिपार्टमेंट अलॉट कर दिए जाएंगे ईएसपी के लिए। और आप भी अपनी जो डिस्ट्रिक्ट की न्यूज़ है वो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, ताकि हर अपडेट आपको मिलती रहे, दूसरों को भी जानकारी हो कि ईएसपी के अंदर जो है कितनी सीटें खाली रह सकती हैं, कितनी सीटों को भरा जाएगा, किस किस का लगभग सिलेक्शन हो सकता है, किसका नहीं होगा। तो जानकारी को शेयर आप भी करें और चैनल को कर लें सब्सक्राइब। थैंक यू दोस्तों।